अस्सलाम students, welcome to Sargodha Training Institute. सबसे पहले तो आप लोग हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी हिट कर लें, ठीक है। और जो स्टूडेंट्स ऑनलाइन फाइवर और ग्राफिक डिज़ाइनिंग प्रोफेशनली प्रोसेस के साथ सीखना चाहते हैं वो हमारे दिए गए इन नंबर्स पर राब्ता कर सकते हैं, ठीक है। और हमारे साथ जूम पे ऑनलाइन क्लासेस की मदद से सीख सकते हैं मुकम्मल कंप्लीट फाइवर की ट्रेनिंग और ग्राफिक डिज़ाइनिंग, जिसके बाद आप ऑनलाइन अर्निंग कर सकोगे इजीली, ठीक है। उसमें सारा प्रोसेस सिखाया जाएगा, कैसे कमाना है, किस प्रोसेस के साथ चलना है, ठीक है, वो सारी ट्रेनिंग होगी। तो अब चलते हैं ऑर्डर की तरफ। अब हमारे पास एक $25 का ऑर्डर है, 10 घंटे रह गए हैं और यहाँ पे 2020 जीप है और ये कुछ डिटेल है। ये एक फाइल इलस्ट्रेटर की बनी हुई है, वैसा कंसेप्ट चाहिए क्लाइंट को। तो यहाँ पे मैंने कुछ फाइलें डाउनलोड कर ली हैं। ये जो डिज़ाइन आप देख रहे हैं, ऐसा डिज़ाइन वो गाड़ी के ऊपर डिमांड कर रहा है, ठीक है। ये फ्लायर जो है ये ऑलमोस्ट उसके पास बना हुआ सारा मौजूद है, जिसको हम लोग थोड़ा सा अपडेट करेंगे और इसको इस्तेमाल करेंगे, ठीक है जी। तो चलिए शुरू करते हैं। गाड़ी को आप लोग अडोबी इलस्ट्रेटर ओपन कर लेते हैं जी। ओपन हो गया है इलस्ट्रेटर। तो यहाँ से पेज हम लेंगे नया, या डायरेक्टली हम लोग क्या कर लेंगे, व्हीकल को हम यहाँ ड्रॉप कर देंगे। व्हीकल को ड्रॉप करने के बाद फिट टू आर्टबोर्ड करेंगे, ठीक है। हम इसका साइज़ थोड़ा सा स्मॉल कर देते हैं ताकि सिस्टम के ऊपर इतना बर्डन ना पड़े, ठीक है, क्योंकि सिस्टम इतना अच्छा नहीं है, ठीक है। इसको सेव कर लेते हैं। आप इसको vehicle wrap के नाम से ही सेव कर लें, ठीक है। सेव कर लेने के बाद जस्ट आपने करना क्या है, यहाँ से जूम कर लेना है और यहाँ से इसको हमने ट्रेस कर लेना है।
अच्छा, जो स्टूडेंट्स इस चैनल पे नए हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। और अगर vehicle wrap प्रोफेशनली सीखना चाहते हैं तो मेरे चैनल में प्लेलिस्ट की में मौजूद पूरा कंप्लीट कोर्स मौजूद है, आप लोग वहां से देख के सीख सकते हो। और अगर प्रोफेशनल डिज़ाइनिंग सीखना चाहते हैं विद फाइवर ट्रेनिंग के साथ, तो फिर आप को मेरे दिए हुए जो नंबर्स हैं उस पर राब्ता करके आप अपनी क्लासेस जो जूम के ज़रिए मैंने आपको पढ़ाना है उसका शेड्यूल आप ले सकते हैं, इंफॉर्मेशन ले सकते हो कि कैसे उसको हमने आपको टीच करना है, गाइड करना है, ठीक है। तो उसके बाद जो स्टूडेंट्स पहले से ग्राफिक डिज़ाइनिंग का काम कर रहे हैं या इस फील्ड में हैं और वो vehicle wrap की भी प्रैक्टिस करके उसकी गिग्स बना के अपनी सेल का फाइवर के ऊपर आगाज़ कर सकते हैं। और मेरे जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो मेरे से सीख रहे हैं और जो सीख चुके हैं, सब सक्सेसफुल स्टूडेंट हैं, कोई भी एक ऐसा स्टूडेंट नहीं है जो पैसे ना कमा रहा हो, ठीक है। तो यहाँ से हम थोड़ा सा बैक जाएंगे, यहाँ से पूरा हम लोग करेंगे, यहाँ पे पूरा लेके आएंगे। तो ये मैंने गाड़ी को ट्रेस लिया है, ठीक है। ट्रेस करने के बाद अब मैं क्या करता हूँ, ये जो फ्रंट वाला ग्लास है सिर्फ इसको हम लोग निकाल देंगे। फ्रंट के जो ग्लास है इसको हमने जी निकाल दिया है और इसको हमने यहाँ से ट्रेस एंकर टूल के साथ थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना है। तो गाड़ी को हमने ट्रेस कर लिया, मैंने एक दफ़ा इसको सेव भी कर लिया है। ये जो दो पीस हैं गाड़ी के ये हम निकाल देंगे, लेकिन ये बाद में इसको एडजस्ट करेंगे। इसकी जगह पे कोई टैक्स नहीं आएगा, कोई चीज़ इसकी जगह पे नहीं आएगी, लेकिन फिर भी ये वाला पीस अगर हम निकाल ही दें तो अच्छी बात है। ये मैंने निकाल दी है और ये वाला सीन भी मैंने यहाँ से निकाल दिया है।
इस सीन को भी मैंने निकाल दिया है, ठीक है जी। तो ये और ये दोनों इसमें से मैंने निकाल दिए हैं, ठीक हो गया जी। ये हो गया जी क्लियर, हमने vehicle wrap को यहाँ से कर लिया है कंप्लीट। यहाँ से हमने क्या करना है, इसको सेव कर लेना है। ये नीचे वाला जो है इसको हम लॉक कर लेते हैं और अब जो डिज़ाइन है क्लाइंट का उसको हम ओपन कर लेते हैं। ये वाला डिज़ाइन है क्लाइंट, इस डिज़ाइन को हम लोग ओपन कर देते हैं और देखते हैं इसको हमने कैसे सेट करना है। ये देखते हैं डिज़ाइन में क्या क्या है। फाइल ज़रा हैवी लग रही है, ओपन हो रही है, ठीक है। और इसको RGB में ही ओपन करते हैं हम लोग। तो ये चीज़ आपने देख रहे हैं कि ये चीज़ इसको रिलीज़ कर लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। इसको भी रिलीज़ करते हैं, इसको भी रिलीज़ करते हैं, मज़ीद जो है इसको बाहर निकालते हैं, इसको बाहर निकालते हैं, इसको अगेन रिलीज़ करते हैं। ये पूरे का पूरा जो डिज़ाइन है ना, ये वाला, ये पूरे का पूरा डिज़ाइन है, मतलब इसमें फ्लैग भी है, सारी चीज़ मिक्सिंग है, ये भी है, ये भी है, ये भी है, ये भी है, ये अलग है। तो ये कुछ चीज़ें अलग भी हैं, लेकिन इसके साथ रिलीज़ करूँगा तो बस ये एक ही चीज़ है। अगर इसको हम लोग फ़ोटोशॉप में कट कर लें, कट करने के बाद फिर इसको यूज़ करें तो फिर ये ज़्यादा बेस्ट है। तो क्या करते हैं हम इसको कट नहीं, इधर ही कट कर लेते हैं इलस्ट्रेटर के अंदर ही, ठीक है जी। इसको मैं यहाँ रख रहा हूँ और इसको ही इस्तेमाल करना है हमने। यहाँ से आपने क्या करना है, पेन टूल के साथ ही आप लोग यहाँ इसको ट्रेस लें आप लोग।
ये हो चुकी है जी मेक क्लिपिंग मास्क। इसी को हम करेंगे अब सेट। फ्लैग भी हमारे पास आ चुका है, रिलीज़ कर लिया है मैंने, अनग्रुप कर लिया है फ्लैग को हमने मेक क्लिपिंग मास्क। अब इसको कट करेंगे। सबसे पहले तो गाड़ी के अंदर हम लोग फ्लैग पुट करेंगे। फ्लैग का साइज़ बहुत बड़ा है, साइज़ छोटा करेंगे, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक का फ्लैग का साइज़ आएगा और यहाँ तक ये सारा फ्लैग का साइज़ आएगा। इसको मेक क्लिपिंग मास्क करेंगे हम कुछ ऐसे, और बैकग्राउंड पे जो फ्लैग आएगा उसको भी देख लेते हैं हम लोग, ठीक है। ये मैं सेव कर लूँ फाइल ज़रा, इससे पहले कि ये ना हो कि फाइल ही हमारी उड़ जाए। अच्छा, अब जो क्या करना है, ये वाला जो गाड़ी का थीम है इसको हम ले आते हैं और ये कंट्रोल साइज़ 2, थोड़ा सा यहाँ पे ऐसे ग्रीन, ये चीज़ ये आ जाएगी हमारी यहाँ तक, ठीक है। अब एक और बैकग्राउंड हम लगाएंगे जिसको हम फुली बैक साइड पे कर रहे हैं, और ये जो बैकग्राउंड है हमारा है शेड है वो हम थोड़ा सा नीचे कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक हो गया। अब मैं इसको सेव कर देता हूँ मैं ज़रा, बाकी हम लोग देख लेते हैं मेजरमेंट के हिसाब से कैसे लेके आना है, कैसे रखना है। कुछ चीज़ें फ़ोटोशॉप से हम ले लेंगे और ये जो पीस है इसको कट करेंगे। इसको कट करने के बाद हम लोगों ने इसको यहाँ पे छोटा साइज़ कर देंगे 5, ये चीज़ थोड़ा सा और शॉर्ट करेंगे इसको हम यहाँ रखेंगे, इसको यहाँ रखेंगे हम लोग, ठीक है। और यहाँ थोड़ा सा स्मॉल कर लेंगे ये चीज़, अच्छा, ये आ गया हमारे पास, ठीक है। ये आने के बाद अब हमने क्या कर लेना है, ये सेम टेक्स्ट जो है इसको रिलीज़ करना है हमें। नीचे हमारी कोई ऐसी चीज़ ना आए बिल्कुल। इसको भी हमने रिलीज़ करना है, डिलीट है, और इसको भी हमने रिलीज़ कर लेना है। सबको सिलेक्ट करके डल करेंगे। इसको, इस एरिए को मैं ये वाला एरिया डल करूँगा। ये वाला जो एरिया है इसमें से ये वाला जो एरिया है इसको भी डल करूँगा। ये वाला एरिया सिर्फ ग्रुप और कॉपी करेंगे, कंट्रोल we करेंगे और साइज़ इसका देंगे हम लोग 5 के ऊपर। 5 के ऊपर भी हम लोग साइज़ थोड़ा सा स्मॉल करेंगे। स्मॉल करने के बाद हम लोग देखेंगे यहाँ पे स्मॉल, ये चीज़ यहाँ आएगी हमारी। यहाँ पे पेड भी हम लोग दे रहे हैं, ये चीज़ ये यहाँ पे आ जाएगा हमारा डिज़ाइन वर्चुअल जो है क्लियर आ गया। अगर इसको हम लोग पीछे करते हैं तो ये क्लियर मिक्सिंग हो जाएगी, थोड़ा सा समझ नहीं आएगा, ठीक है। गाड़ी का वो मिक्सअप होगा, बिल्कुल क्लियरली समझ नहीं आएगी। तो ये यहाँ पे रहेगा, ठीक है। इसको मैं थोड़ा बड़ा करूँ अगर, तो कुछ ये यहाँ पे अगर आ जाए तो ये नहीं, फिर वहाँ पे ही अच्छा रहेगा। थोड़ा सा पीछे कर लेंगे, थोड़ा सा बड़ा करके ऊपर, यहाँ ठीक रहेगा। इसका फेस भी पूरा दिखाई देना चाहिए यहाँ, ओवरऑल ठीक है। अब क्या करना है, इसको मैं सेव का बटन दबाऊँ। अब ये जो हमारे पास एक इमेज आई है ना, ये वाली, इसको मैं थोड़ा सा रेज कर लेता हूँ फोटोशॉप के अंदर, ताकि वो मिक्स हो जाए। थोड़ी सी तस्वीर जब हम यूज़ करें तो फोटो क्या हो, मिक्स हो जाए, ठीक है। और यह तस्वीर ज़रा हम देख लें इसको, किधर गई ये फ़ोटो, शायद हैवी फ़ोटो है, काफ़ी यूज हुई है डिज़ाइन, और ये बैनर जो बना हुआ है बहुत बड़े साइज़ का बना हुआ है, इसलिए अभी हम लोग बिल्कुल छोटे साइज़ का बना रहे हैं ताकि हमारा सिस्टम, आपको पता है ना, जब बड़ा सिस्टम होगा, हैवी होगा, फिर हम बड़ी फाइलें हैवी खोल सकते हैं। और अगर आपका सिस्टम थोड़ा स्लो है तो फिर आपको क्या है, छोटे साइज़ की पहले फाइलें बनानी है आपको। बनाने के बाद फिर आप बाद में एंड में बड़ी फाइलें ओपन इजीली कर सकते हैं, ठीक है। तो ये शुरू में ही फाइल यानी कि काफ़ी बड़ी फाइलें बनी हुई हैं, हम इसको ज़्यादा प्रेशर नहीं करते, फिर वो फाइल बंद हो जाएंगे, ठीक है।
तो I think Illustrator या फोटोशॉप में फ़ाइल ओपन हो रही है, थोड़ा सा टाइम लेगी। ये फ़ाइल तो सेव कर दी है ये, क्योंकि मैं ऑलरेडी छोटे साइज़ की फ़ाइल बना रहा हूँ। इसमें सारा वेक्टर है, हाई क्वालिटी इमेजेस है। जब हम बड़ी करेंगे ऑन the spot बड़ी होगी तो कोई इशू नहीं है, इसको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। अब हमने इमेज ओपन हो रही है, अभी ये काफ़ी टाइम लेगी। हाँ, ये फाइल है, ये आ चुकी है, काफ़ी हाई क्वालिटी की फ़ाइल है। इमेज में इसका साइज़ हम देख लेते हैं, यानी कि इतनी हाई क्वालिटी फ़ाइल है। अभी मैं जब इसको ओपन करना चाह रहा हूँ तब भी मेरा सिस्टम जो है ना वो बहुत काफ़ी टाइम हो गया। एक तो विंडो नहीं, मैंने 18 MB की फ़ाइल है, इतनी फ़ाइल तो बड़ी नहीं है, तो ये तो कोई इतनी बड़ी फ़ाइल नहीं है। ये सिस्टम फिर वैसे ही मेरा स्लो हुआ हुआ है आज। इसको हम थोड़ा सा छोटा करेंगे फ़ाइल को और रेजर लेंगे। इस साइड से हम फाइल को ये वाली एरिया और ये नीचे वाला सारा एरिया और इस साइड वाला थोड़ा सा एरिया ये हम रेज कर देंगे, ठीक है। क्या होगा, रेज हो जाएगा। ऊपर वाला हिस्से को भी थोड़ा सा हम लोग मामूली सा रेज कर देंगे। अब इसको PNG में सेव कर देंगे। अब उसी मतलूबा फोल्डर के अंदर हम लोग PNG के अंदर हम इसको सेव कर देंगे। अभी वो जो है ना फ्लैग है, फ्लैग को भी कुछ ऐसा ही मैंने रेज करना है फोटोशॉप में, थोड़ा सा साइडें उसकी, ताकि वो जब आए इधर आए, ये जो आप लाइन देख रहे हैं इधर की, ये जो लाइन देख रहे हैं, तो वो लाइनें मिक्स अप ना हों, इजीली हों, ठीक है, रीडेबल हों लाइनें। तो डबल क्लिक करते हैं और मैं प्लेस कर रहा हूँ इस दफ़ा। ये वाला हो चुका है, इसको मैंने प्लेस किया है। अभी हम लोग एम्बेड नहीं करेंगे, तो ये इसको मैं थोड़ा सा आप देख रहे हैं। अब इसको मैंने ये जो रेज कर दिया ना लाइंस, इस लाइंस का फ़ायदा ये हुआ है तो ये काफ़ी मिक्सअप हो गया है। तो थोड़ा सा और फ्लैग के भी नीचे करेंगे। हाँ अब ठीक है, अब ये काफ़ी मिक्सअप हो चुका है यहाँ पे, ठीक है। और इसको यहाँ हम लोग यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा सा वर्ड जो है, वर्ड दिखाई दे कि लिखा क्या हुआ था यहाँ पे, ये आ चुका है। अब फ्लैग है, फ्लैग को भी मैं यहाँ से अगर उठा लूँ, फ्लैग को हम लोग एक्सपोर्ट कर लें, कंट्रोल Z करूँगा मैं और कंट्रोल Z, यहाँ से ये इसको रिलीज़ कर दूँ मैं, ठीक है ना। ये है अनग्रुप, अनग्रुप के बाद ये फ्लैग है। अब इस फ्लैग को मैं क्या कर रहा हूँ, फिर से रिलीज़ कर रहा हूँ, उसको बाहर उठाता हूँ, रिलीज़ कर रहा हूँ काफ़ी दफ़ा ये। अब इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, कॉपी करके यहाँ मैं फ़ोटोशॉप में उसको मैं पेस्ट कर लेता हूँ। अच्छा, फ़ोटोशॉप में यहाँ मैंने पेस्ट कर दिया है ये। अब वो फ्लैग जो है वो यहाँ पे आ रहा है, उसको उसके कॉर्नर्स हम लोग थोड़े रेज कर लेते हैं कि मिक्सिंग जो है ना वो अच्छी हो जाए, सेटिंग जो उसकी अच्छी हो जाए, ठीक है। वो काफ़ी हैवी फाइल है और बड़ी फाइल है, आप देख रहे हैं। मैं इसको क्या कर रहा हूँ, थोड़ा सा स्मॉल कर रहा हूँ। जितना मैं कर रहा हूँ ये भी प्रिंटिंग के लिए बहुत है, काफ़ी है। इसको इतना ज़्यादा बढ़ाने की ज़रूरत फिर यही है कि इसको मास्क हम यूज़ करेंगे। मास्क को मैं बड़ा कर लूँगा और यहाँ पे देखें मास्क को यूज़ करने के बाद मास्क की ओपेसिटी आप फुल कर, और ये साइडें हैं और ये भी साइडें हैं और ये साइडें हैं जो वो ये जो साइडें हैं ये चीज़। अच्छा, इसको हम PNG में कर लेंगे कन्वर्ट। फ्लैग के नाम से हमने इसको कर ली PNG में कन्वर्ट। ये जब कन्वर्ट हो जाएगा उधर लेके जाएंगे। वीडियो इस दफ़ा थोड़ी सी लंबी हो गई है, लेकिन आप पूरा डिज़ाइन आप देखेंगे इंशाल्लाह, बहुत कुछ आपको लर्निंग के लिए इसमें से मिलेगा। तो ये मैं ये जो है ना ये वाला डन कर रहा हूँ, ठीक है। और अब फ्लैग लेके आ रहा हूँ, डबल क्लिक। फ्लैग को मैंने ले आया हूँ जी यहाँ पे, फ्लैग को यहाँ ड्रॉप कर लेता हूँ। अब फ्लैग ठीक है, इसको मैं बड़ा करूँगा। अब जितना भी बड़ा करूँगा इसका कोई टेंशन नहीं है, ये इतना स्मूथली बड़ा और छोटा होगा, ठीक है जी। इसको मैं वेट डाउन कर लेता हूँ, अब ठीक है। और इसको मैं थोड़ा सा ऐसे अंदर कर सकता हूँ मिक्सिंग, ताकि ये मिक्सिंग प्रॉपर हो जाए, ठीक हो गया जी। अब ठीक है, शेडो भी ठीक है। और अब हम इसको लॉक कर। अब रहेगी गाड़ी वाला डिज़ाइन।
ये गाड़ी के जो डिज़ाइन है ये काफ़ी सारा मतलब फिक्स हुआ हुआ है। इसमें थोड़ा सा ब्लैक वाला शेड डालते हैं, थोड़ा सा ब्लैक जो है ना वो शेड ये बढ़ा दें अगर हम लोग, ये देखें आप ये चीज़, ये तो अब ये काफ़ी प्रोमिनेंट हो गया है। थोड़ा सा फ्लैग को मैंने फेडेड कर दिया है थोड़ा सा ऐसे, अब ये फेडेड हो चुका है, वो भी हो चुका है। और ये जो आपने वाइट हिस्सा देखा है इसका, ये वाला, इसको अगर हम लोग बढ़ा लें ऊपर से ऐसे कर लें तो कैसा ये लगेगा, ऊपर वाला हिस्सा सारा ये नहीं, वो मेरा ख्याल है वो यहाँ तक ठीक था, यहाँ ही ठीक है। अब ये हो गया है। अब क्या करना है, उसको डिज़ाइन में देखते हैं और क्या क्या हिस्सा था। कंट्रोल Z वापस करते हैं थोड़ा सा कुछ डिज़ाइन, और डिज़ाइन मैंने वापस कर लिया। डिज़ाइन को मैं बंद कर देता हूँ, कैंसिल कर देता हूँ। दोबारा डिज़ाइन ओपन करते हैं। बस ये वही है डिज़ाइन, इसमें और कुछ ख़ास नहीं है। तो अब चलते हैं डिज़ाइन के बारे में। ये आ गया, ठीक हो गया जी। अब ये मेरा दिल है कि फिर इसको हम लोग यहाँ रखें, ये चीज़ और बड़ी हो और ये यहाँ आए, और ये जो टेक्स्ट है ये हमारा बिल्कुल इजीली यहाँ पे रीडेबल, बिल्कुल टेक्स्ट हो गया है परफेक्ट। तो अभी कुछ फ्लैग जो है उसका रेशो यहाँ और ये इफेक्ट दे दें, सेव कर लूँ मैं। तो यहाँ पे अमेरिकन फ्लैग जो है मेरे पास कुछ पड़े भी हैं, शायद मैं उनको ढूंढ लूँ, उनमें से कुछ मुझे मिल जाए अमेरिकन फ्लैग या कोई शेड या इफेक्ट या कुछ ऐसा इफेक्ट जो मिल जाते हैं वो मैं वो यूज़ कर लूँगा ताकि। अच्छा, फ्लैग F मैंने सर्च किया है, फ्लायर गेम आइकॉन फ्लैग, ये फ्लैग है। हाँ, ये बैकग्राउंड ठीक है बिल्कुल। ये एक बैकग्राउंड पड़ा हुआ है, इसको डबल क्लिक करते हैं। इसी बैकग्राउंड में से कट कट करके कुछ ब्लू वाला टच जो है ना वो देते हैं ताकि वो फुली प्रोमिनेंट जो है ना वो दिखाई दे। व्हीकल का जो लुक आए वो बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की व्हीकल आनी चाहिए, ठीक है। आज मैं काफ़ी डिस्टर्ब हुआ है सिस्टम की वजह से, सिस्टम ने आज बहुत तंग किया है। खैर, ये इसको मैं सेट करूँगा, इसकी विंडो शिंडो करने वाली है, काफ़ी टाइम हो गया। इसको रिलीज़ करेंगे। ये मैं डेल कर रहा हूँ, ये भी डेल होगा। ये जो है चांद तारे डेल होंगे, ये भी डेल होगा। ये जो बैकग्राउंड है इसको बाद में रखेंगे। ये वाला जो कॉम्बिनेशन है इसको मैं उठाऊंगा और इस वाले सीन के अंदर हम रखेंगे। ये यहाँ पे आएगा, ये यहाँ पे आएगा और ये यहाँ पे आएगा और ये तीन यहाँ पे आएगा। ये तीनों मैंने ग्रुप किए हैं, पेज डाउन किया है इसको, फिर पेज अप किया है। अब देखें, अब ये गाड़ी वाला जो शेड आया है ये बहुत ज़बरदस्त शेड आ चुका है और वो भी सीन आ गया है। और ये नाम, नंबर और ये डिटेल जो है विक्टोरिया वाला ये भी आ चुका है, थोड़ा सा बड़ा। ठीक है जी। और अब क्या करना है, अब ज़रा देखते हैं डिज़ाइनिंग में और क्या है। Victoria media contribution celebrity, I would like to have a political American flag, ठीक है। और उसने कोई बात नहीं बताई थी, तो अभी हमने ये कर दिया है। और कुछ इफेक्ट और दे देते हैं, देख लेते हैं। ये है, वापस आते हैं इफेक्ट, लोग क्या करते हैं, बैनर वेक्टर, वेक्टर में ब्रशेस हैं कुछ, ये ऐड करते हैं, थोड़ा सा स्टाइल ज़बरदस्त हो जाएगा गाड़ी का। ये चीज़ें जो हैं इनको हम यहाँ इस्तेमाल करते हैं। ये चीज़ इसको कट करें और यहाँ पे डबल क्लिक करें, कंट्रोल V करें और ये ब्रशेस हमने यूज़ किए हैं यहाँ पे, इनको रेड कलर दें।
ये थोड़े से रेड वाला इफेक्ट है वो मैं दे रहा हूँ, ऊपर वाले रेड को थोड़ा सा मैं डार्क कर रहा हूँ, ठीक है जी। इन दोनों को जी इफेक्ट जो हैं यहाँ पे भी आ चुके हैं, इन दोनों के इफेक्ट जो हैं वो यहाँ पे भी आ चुके हैं। हाँ जी, ये ऊपर कर लेते हैं इसको, यस जी, अब कुछ बेहतर हो गया है, ठीक है। और अगर हम इसके ऊपर ब्लू का एक टच दे दें, ब्लू का जो काफ़ी डार्क इफेक्ट है, हाँ ये अब बिल्कुल ये ज़बरदस्त लग रहा है सीन जी। अब हम जो गाड़ी है इस गाड़ी को अनलॉक कर लेते हैं और एक दफ़ा हम लोग इसको सेव का बटन दबा लें, ऐसा ना होना ये फिर बाद में डिस्टर्ब हो जाए या। और रेड कलर अभी मुझे ये कंफर्म नहीं है कि यहाँ अच्छा लग रहा है या नहीं, लेकिन ये है कुछ बेहतर हो चुका है, टाइम भी काफ़ी हो चुका है और मुझे भी आ गई है नींद। तो ये डिज़ाइन कंप्लीट करने के बाद फिर हमने ऑफ़ करेंगे। कल फिर अगली अपडेट जो होगी वो आपको मैं कल दूंगा। ऑर्डर्स तो काफ़ी सारे चल रहे होते हैं, अभी मैं सारों सब ऑर्डर्स की वीडियो नहीं बना सकता मैं, ठीक है। तो कोशिश करता हूँ जितनी ऑर्डर्स की वीडियो बन सके ताकि आपकी भी लर्निंग साथ साथ कुछ होती रहे, ठीक है। तो ये हो गया। अब ये जो वीडियो है एंड वाला जो फाइल है हमारी, इसको मैंने कॉपी करके ऊपर ले लिया है और यहाँ से इफेक्ट में ट्रांसपेरेंसी में से कुछ मल्टी इफेक्ट है, कुछ स्क्रीन का इफेक्ट है, ये देखें ये स्क्रीन वाला इफेक्ट है। तो यहाँ से पता चलेगा ये हैंडल के ऊपर टेक्स्ट आ रहा है इसका, ठीक है। तो हमने टेक्स्ट जो है ना वो हैंडल के ऊपर नहीं रखना, ये बात याद रहे। हमने टेक्स्ट को थोड़ा सा नीचे ले आना है, हमने टेक्स्ट को थोड़ा सा और नीचे ले आना है और ये सेट करके प्रोमिनेंट हमने यहाँ टेक्स्ट को रख देना है, ये चीज़, ताकि टेक्स्ट हमारा ख़राब ना हो, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा और यहाँ पे ले आता हूँ ये चीज़, ताकि टेक्स्ट हमारा बिल्कुल ख़राब ना हो। ये टेक्स्ट आ चुका है जी। अब इस जो है अनलॉक कर लेते हैं इसको, ठीक है, और उसी फाइल को दोबारा सेलेक्ट करते हैं। और यहाँ पे देखें अगर हम लाइट कलर करें तो ये कुछ लाइट ऐसे दिखाई देगा, और अगर हम लोग ओवरले करें तो कुछ ऐसे दिखाई देगा। ये वैसे ज़्यादा अच्छा लग रहा है ओवरले से ना थोड़ा सा कलर ज़्यादा प्रोमिनेंट है। सॉफ्ट लाइट करेंगे कुछ ऐसे आएगा, ये भी ठीक है, इसमें भी काफ़ी कुछ है। हार्ड लाइट कुछ ऐसे आएगा, ये भी बिल्कुल परफेक्ट है। और अगर हम लोग उसको डिफेंड करेंगे कुछ ऐसे आएगा, एक्सक्लूजन्स कुछ ऐसे, you saturation में कुछ ऐसे, और अगर सैचुरेशंस कलर ये, और नॉर्मल में हमारा ये, और ये है डार्कन, ये है मल्टी वाला इफेक्ट, और ये है कलर बर्न, और ये है लाइट। ये लाइट वाला ये इफेक्ट काफ़ी बेहतर है। अगर हम इसको 30% ओपेसिटी कर दें तो ये बिल्कुल बेहतर लग रहा है, और अगर इसको 15% कर दें तो ये कुछ ऐसे लग रहा है डिज़ाइन, ठीक है जी। और हमने क्या किया है, इसको थोड़ा सा हम लोगों ने लॉक करके इसको थोड़ा सा हमने ऐसे कर लिया। अच्छा, ये हम कंट्रोल जूम आउट कर रहा हूँ और ये अनलॉक कर रहा हूँ। इसको मैं मल्टी करूँ तो आप देखें इसका कुछ ऐसा दिखाई देगा, और 10% पे मैं कम करूँगा लाइट ऊपर वाले की, और इधर जाके आपने कलर एडिटिंग में जाके एडजस्टमेंट में जाके, ठीक है, जाने के बाद यहाँ से कन्वर्ट टू ग्रे कर लें, प्रीव्यू भी कर लें, और थोड़ा ब्राइट कर लें, और थोड़ा ब्राइट कर लें इसको थोड़ा सा यहाँ पे और ब्राइट, ठीक है। अब इसको हम लोग जब हम इसको मल्टी लेंगे या इसकी ओपेसिटी 10% 30% कम करेंगे, अब ये प्रोमिनेंट दिखाई देगा। अब ये बिल्कुल हमारा डिज़ाइन क्लियर है। थोड़ा सा डिज़ाइन को और 15% पे आप ले आएंगे, थोड़ा सा और प्रोमिनेंट। तो ये डिज़ाइन हमारे पास हो चुका है, बन चुका है, और इसमें लॉक कर देंगे। अब जो इसका जो नीचे वाला आप देखेंगे अंदर जो इसका फ्लैग है, इसको लॉक करेंगे। ये जो फ्लैग आप देख रहे हैं, इस फ्लैग को हम बाहर ले आएंगे, फ्लैग को हम यहाँ रखेंगे, छोटा करेंगे। ये चीज़ होगा कि यानी कि बैक वाला एरिया और थोड़ा सा प्रोमिनेंट फ्लैग में आएगा, ठीक है जी। यहाँ से हम लोग इसको एक्सपोर्ट कर रहे हैं जी।
एक्सपोर्ट करके हम क्लाइंट को दिखाएंगे कि ये आपका फर्स्ट ड्राफ्ट है, फाइनलाइज करें, फिर हम आपको यानी कि बाकी फाइलें प्रिंटिंग फाइल मैं आपको भेजूंगा। ठीक होगी। जो क्लाइंट को चेंजिंग होगी, मॉडिफिकेशन एडिटिंग होगी, वो क्लाइंट बोल देगा, हम उसकी एडिटिंग करके उसको दोबारा वापस भेज देंगे। फाइल मैं सेव कर रहा हूँ। अभी जाते हैं जहाँ से फाइल को डिलीवर करना है, तो यहाँ से क्या जाते हैं, यहाँ डिलीवर का बटन है, आप यहाँ पे डिलीवर हेयर करें, अपडेट करें और क्लाइंट की मतलूबा फाइल ओपन कर लें आप, ये वाली, इसको भी यहाँ अपलोड कर दें और बाकी यहाँ पे इसको यहाँ पे भी आप अपलोड कर दें और क्लाइंट को बोल देंगे thanks for the order, your delivery is in close, problem let me know soon. तो फिर यहाँ पे हम लिखेंगे सबसे ऊपर वाले सेक्शन में this is our first draft, finalize then I deliver printing and source file। ठीक है जी, तो यहाँ से कर देंगे सेंड, ये हो जाएगा जी क्लियर। तो ये तो हो गया ऑर्डर हमारा क्लियर। ठीक है, टाइम रुक चुका है और यहाँ से काफ़ी टाइम हो चुका है। ठीक है, तो चैनल आप लोग हमारा सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को हिट करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।